हर्याना के रादोर के गाउं बरहेडी में बीते दिवस अग्याद शरार्ती तत्वों ने गाउं के बाहर लगी सम्विधान निर्माता बाबा साहिब भीमराव अंबेडकर की मूर्ती को खंडित किया है इस मामले में आज भीम आर्मी सहित विभिंद अलित संगठनों ने ग्रामीनों के साथ बैठ कर इस कारे की निंदा की है वही प्रशासन ने इस मामले के आरोपियों की जल्द गिरफतारी की मांग के साथ खंडित की गई मूर्ती को भी जल्द लगवाने की मांग की है वही दलित संगठनों की बैटे को लेकर प्रशासन भी पूरी तरह से अलर्ट दिखाई दिया और मौके पर पुलिस टीम के साथ दो DSP सहीद BDPO मौके पर मौके पर मौजूद रहे वही भीम आर्मी के प्रदेशा देक्ष कमल बराडा ने कहा कि इस जगह पर ये मूर्ती खंडित के जाने की तीसरी घटना है जिससे दलित समाज की आस्था को बार बार ठेस पहुचाई जा रही है उन्होंने का कि प्रदेशासन से हमारी ये मांग है कि जल्द से जल्द दोश्यों को गिरफतार कर उन पर देश द्रो का मुकदमा दर्ज किया जाए इसके अलावा खंडित की गई मूर्ती की जगह नई मूर्ती स्थापित की जाए वही जियस्पी रादोर रजद गुलिया ने बताया कि इस मामले में अग्याच चरारती तत्वों के खिलाफ केस दर्जकर आगामी कारवाई की जा रही है वही बाद में दलित संगठिनों की हुई बैठक में प्रशासन को दो दिन के भीतर इस मामले के आरोपियों को गिरफतारी वह मूर्ती की आज ये स्थापना किया जाने की सहमती बनी आपको बता दे कि इस जगह पर मूर्ती खंडित की जाने की ये तीसरी घटना है इसे पहले भी 2010 में दो बार समविधान निर्माता भीम राव अंबेडकर की मूर्ती खंडित की जा चुकी है 2010 से लेकर के आज तक तीन बार जो है बाबा साब की प्रतीमा को खंडित किया गया और ये प्रतीमा ही खंडित नहीं होती है बहुजन समाज की जो आस्था है उसको खंडित किया जाता है और अब जो बहुजन समाज है वो बिल्कुल भी परदास्त नहीं करेगा और परसासन और बहुजन समाज के लोग यहां पर इकठा हुए हैं परसासन से हमरी क्वेस्ट कर रहे हां, मांग कर रहे हैं, हमारी मांग है, पुर जो और मांग रहे गी कि यह जल्द से जल्ड है दोशें को गिरिफतार किया जाए, उनकर देश द्रोग का मुक condemnा दर्ज किया जाए क्यों कि यह मुर्ति जो है, भारतिया समीधान की निएमाता जिनके बदोलत ये पूरा देश चल रहा है जो दोशियां उन पर जो है देश्द्रों का मुकदमा दर्ज हो और उनको जल्द से जल्द जेल की सलावकों की पिछे डाला जाए और जो बाब साब की मुर्ती को खंडित किया गया उस मुर्ती को दोबारा स्थापित किया जाए म परसासन ने हमें मंगलवार तक का टाइम दिया लेकिन हम उससे सहमत नहीं है अभी जो है कमेटी का गठन यहाँ पर किया जाएगा जो कमेटी निरने लेगी वो आपको और परसासन को गाउं बरेडी में रात को बाबा साहिब अम्बेटकर की मूर्ती को कंडित करा को शिरा जिसके तहत आपको मिलेगी 6 लाक रुपे तक की सुविधाओं के रूप में सबसीडी जैसे की फ्री पार्किंग, EDC, IDC फ्री, क्लब चार्जिस फ्री और मेंटेनेंस फ्री और कोई हिडन चार्जिस भी नहीं तो आज ही बिना देर किये अपने सपनों का घर बुप करेंगा